तो पहले चीज़ों को समझिए कि करना क्या है। बेसिकली यहाँ देखिए मेरे पास एक इंसेंटिव्स है, मुझे इसको इंसेंटिव देना है लेकिन स्लैब के हिसाब से। जीरो टू फोर्टी हुआ तो बीस रुपये, फोर्टी टू एट्टी हुआ तो साठ रुपये, एट्टी वन टू हंड्रेड हुआ तो अस्सी रुपये और ग्रेटर देन हंड्रेड हुआ तो आपका सौ रुपये। जैसे किसी ने पैंतीस किया तो पैंतीस मतलब ट्वेंटी, अगर किसी ने पैंतालीस किया तो forty multiply by twenty and plus five multiply by sixty. Eighty five किया तो पहले फोर्टी ट्वेंटी के हिसाब से, फिर फोर्टी सिक्सटी हिसाब से, फिर फाइव जो है एट्टी के हिसाब से दिया। तो इसी के लिए यहाँ पे फॉर्मूला, तो देखिए कंडीशन वही लगेगा, बस हमें कैलकुलेशन करना है। तो इसको सिलेक्ट करके सबसे पहले बोला कि लेस देन इक्वल टू फोर्टी, अगर ये फोर्टी है तो, तो यहाँ अब इसमें आपको कंफ्यूजन लग रहा है ना, तो कंफ्यूजन लग रहा है तो आप क्या करें कि यहाँ पे ट्वेंटी लिख दीजिए, ट्वेंटी के रुपीज के हिसाब से। इफ अगर ये लेस देन इक्वल टू सिक्सटी है तो नहीं, सिक्सटी नहीं, एट्टी,
Recording stopped. Recording in progress.
एट्टी है तो सिक्सटी। अब इसको मैं कन्वर्ट करूंगा, फिलहाल कंफ्यूज मत होइए आप। फिर लेस देन इक्वल टू हंड्रेड तो एट्टी, अदरवाइज इफ अगर ये ग्रेटर देन हंड्रेड तो हंड्रेड। मैं जो इस स्लैब था वो डाल दिया यहाँ पे। अब कैलकुलेशन, तो अब यहाँ सिक्सटी जो ट्वेंटी है इसका कैलकुलेशन क्या होगा, इस, इसका कैलकुलेशन होगा यहाँ पे होगा इसको मल्टीप्लाई बाय हमने कर दिया ट्वेंटी। पहली कंडीशन वही। तो दूसरी कंडीशन अगर होती है तो हमें डायरेक्ट मल्टीप्लाई नहीं करना है, हमें पहले आ, हमें क्या करना है, पहले मुझे फोर्टी को मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी से करना है, फिर प्लस, फिर हमने यहाँ पे इसको सेलेक्ट किया, माइनस किया एट्टी, नहीं फोर्टी, माफ कीजिए फोर्टी, फिर उसको सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना। अब यहाँ पे माइनस फोर सिक्सटी आ रहा है, इसको ब्रैकेट में रखना होगा। ये माइनस क्यों आ रहा है भाई? हाँ वो माइनस ही आएगा क्योंकि कंडीशन है ना यहाँ पे, माइनस ही आएगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। फिर मैंने यहाँ पे कॉपी यहाँ पे रखा और हमने बोल, इस फिर यहाँ पे हमने दूसरा कंडीशन दिया कि अगर एक चालीस है यहाँ पे चालीस को साठ से मल्टीप्लाई करना है, प्लस फिर मैंने बोला कि इसमें से माइनस करे हमारा अस्सी और फिर उसको हम अस्सी से मल्टीप्लाई करें।
फिर यहाँ पे हमने सेम कंडीशन डाला कि यहाँ पे ऐसे ज़रूरी नहीं कि आप लिखे, आप लिख भी सकते हैं कि 40 मल्टीप्लाई ट्वेंटी eight hundred plus again चालीस मल्टीप्लाई बाई सिक्सटी तो twenty four hundred plus twenty multiply by eighty तो आठ दुना सोलह सोलह सौ। और फिर इसमें प्लस हमने बोला कि अगर इसमें से माइनस करेगा हंड्रेड तो मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड होगा। तो इसको अलग अलग सेल पे आप कर लीजिए। कर लिया आपने, चारों कंडीशन हो गया हमारा। अब आपको कॉपी पेस्ट करना है। अब इसको कॉपी कीजिए और जहाँ ट्वेंटी है, ये आपका ये आपका ट्वेंटी वाला स्लैब हो गया, ये आपका सिक्सटी वाली स्लैब हो गई, ये आपका एट्टी वाला स्लैब हो गया, ये आपका वन हंड्रेड वाला स्लैब हो गया। अब ट्वेंटी वाली को उठाते हैं हम यहाँ से और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं जहाँ पे ट्वेंटी है। फिर यहाँ पे हम उठाते हैं सिक्सटी वाला और जहाँ सिक्सटी सिक्सटी है उसके जगह पे पेस्ट कर देते हैं। फिर उठाना है मुझे एट्टी वाला, कॉपी करना है और यहाँ जहाँ एट्टी है वहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। और फिर उठाना है हंड्रेड वाला स्लैब और जहाँ हंड्रेड है वहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। हो गया सर? क्लियर है?
जी।
और समझ में आ गया कि नहीं?
हाँ सर, आगे एक बार और ट्राई करें।
हाँ ट्राई कीजिएगा। अब ग्यारह नंबर क्वेश्चन जो पेंडिंग था उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो पहले इसका समझिए कि आखिर करना क्या है, समझे? तो बेसिकली दो हज़ार बीस नहीं दो हज़ार उन्नीस कर देता हूँ। तो बेसिकली क्या है कि एक बिल्डर है, वो क्या करता है, फ्लैट्स बनाता है। बिल्डर क्या करता है, फ्लैट्स बनाता है, उस फ्लैट्स को सेल करता है। तो फ्लैट की बुकिंग लेता है, तो उसको बोला गया है कि पाँच फ्लोर तक आपको बुकिंग लेना है। बिल्डर कहता है कि टेन परसेंट एम आर पी का बुकिंग अमाउंट चाहिए। अब वो इसमें और इसमें प्रॉब्लम क्या होती है, कुछ कस्टमर होते हैं जो कि उनके पास बुकिंग अमाउंट पूरा नहीं होता। जैसे मान लीजिए इस कस्टमर के पास सिर्फ डेढ़ लाख रुपया ही था, ढाई लाख नहीं था, ढाई लाख देना था, डेढ़ लाख ही था। तो बिल्डर ने बोला कि ठीक है आप डेढ़ लाख रुपए दे दीजिए, बाकी के एक लाख के लिए आपको हम ट्वेंटी मंथ का क्रेडिट लिमिट देते हैं, ट्वेंटी मंथ तक आप पैसा जमा कर दीजिए। लेकिन कुछ कस्टमर तो ऐसे भी है जो ट्वेंटी मंथ में जमा ना करेंगे, ट्वेंटी फाइव पे करेंगे। तो ट्वेंटी फाइव मंथ में जो पैसा जमा करेगा तो उसको फाइव मंथ का इंटरेस्ट देना पड़ेगा, वो भी सत्रह परसेंट ईयरली रेट से। समझे?
अब यही इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है, राइट। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें आ, निकालनी है प्रिंसिपल। तो मैं यहाँ पे एंड का फॉर्मूला लगाता हूँ। सबसे पहले तो चेक करना है कि जो फ्लोर है वो लेस देन इक्वल टू फाइव होना चाहिए, राइट सर। और फिर हमने बोला कि जो बुकिंग अमाउंट है, मतलब कि ए जो है बुक, ए जो मतलब कि बुकिंग अमाउंट, मतलब कि इसका ten percent is greater than A होना चाहिए, समझे? मतलब कि जो एमआरपी दिया है वो अगर बुकिंग अमाउंट से ज्यादा है, एमआरपी का दस परसेंट बुकिंग अमाउंट से ज्यादा है, राइट सर। उसके बाद मुझे लगा निकालना है डिफरेंस कि आज का डेट और इस डेट में क्या फर्क है। तो डिफरेंस निकालने के लिए एक फॉर्मूला होता है डेटेड इफ. हालांकि ऐसे भी निकाल सकते हैं माइनस करके भी कि टुडे माइनस डेट और डिवाइड बाय थर्टी, तो एग्जैक्ट नहीं निकलता, एक आध महीने का फर्क होता है। तो डेटेड इफ हमने स्टार्ट डेट और नाउ डेट में हमने डाल दिया टुडे, तो टुडे में क्या निकल गया, आज का डेट, और यहाँ पे क्या निकालना है तो मंथ निकालना है, month, month, right, is greater than twenty. तो ए हो गया एंड का फॉर्मूला कि भाई फ्लोर पांच से नीचे होना चाहिए, बुक एमआरपी का डेट टेन परसेंट बुकिंग अमाउंट से ज्यादा होना चाहिए, और डेट और आज के डेट में मंथ का डिफरेंस बीस से ज्यादा होना चाहिए। क्लियर है? कोई डाउट इसमें? ऐसा हुआ तो रिजल्ट ट्रू आएगा। अब ऐसे रिजल्ट अगर ट्रू आया तो हमें क्या करना है, तो हमें सबसे पहले तो डेटेड फॉर्मूला मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, क्योंकि मैं दोबारा लगाने से बचने के लिए कर रहा हूँ, ठीक है। फिर मैंने बोला सिंपल सी बात, पहले लगा लूंगा प्रिंसिपल, तो प्रिंसिपल होगा इसका twenty, ten percent minus ten percent minus booking amount. ये क्या आ गया सर, प्रिंसिपल आ गया, राइट। प्रिंसिपल के बाद आता है रेट, तो रेट हमारा है सेवनटीन परसेंट डिवाइड बाई ट्वेल्व, क्योंकि मंथली कैलकुलेशन करना है और यहाँ पे ईयरली है तो मंथ में कन्वर्ट कर दिया। और फिर मैंने वापस मल्टीप्लाई किया टाइम, तो टाइम में ट्वेंटी माइनस और डेटेड इफ का फॉर्मूला से मंथ निकाल के कर लिया और एंटर प्रेस कर लिया। तो ये आपके सामने, एक मिनट एक मिनट, इसमें कुछ गड़बड़ हुआ है, Twenty minus dated if, ओ ये ब्रैकेट लग रहा है हमने क्लोज नहीं, नहीं ब्रैकेट क्लोज तो है, डेटेड if का ब्रैकेट क्लोज है, इसका ब्रैकेट क्लोज नहीं है ना, नहीं अभी भी गड़बड़ है। अब देखते हैं गड़बड़ कहाँ है। ठीक है सर, तो गड़बड़ के लिए हमें जाना होगा फॉर्मूला एवलेट फॉर्मूला। तो ये हमारा आ गया ढाई लाख, ढाई लाख में से मैंने डेढ़ लाख माइनस किया तो एक लाख आ गया, ये हमारा रेट निकल गया। अब यहाँ पे डी टू टुडे एम में निकला चौवालीस, बीस महीना चौवालीस, ओ हमने गलत कर दिया, हमें यहाँ करना है <laughs> माइनस में आ गया ना, हाँ तो यहाँ पे हमें करना है माइनस ट्वेंटी, समझे सर? ज़्यादा है ना सर, डिफरेंस ज़्यादा होगा ना, अब क्यों नहीं, अभी तो दिखा देना चाहिए, हाँ आप दिखा गया, यहाँ पे ये दे दीजिए चौंतीस हज़ार आ गया सर। लेकिन चौंतीस हज़ार की कैलकुलेशन कब होनी चाहिए, जब हमारा एंड ट्रू होना चाहिए। तो ये चौंतीस हज़ार की कैलकुलेशन को करते हैं कॉपी और यहाँ लगाते हैं इफ का फॉर्मूला कि इफ एंड अगर ट्रू है तो चौंतीस हजार वाला कैलकुलेशन को कर दे, अदरवाइज जीरो कर दे। समझ में आया? तो किसी फॉर्मूला को इस तरह से ब्रेक करते हैं, पहले कंडीशन को फुलफिल करते हैं, देन रिजल्ट करते हैं, फिर जब दोनों सक्सेसफुली हो जाता है तो दोनों को मैच कर देते हैं, जैसे कि मैंने यहां पे किया। समझ गए? बोलिए, सुन रहा क्या क्या था? हमने एवलेट हमने एवलेट फॉर्मूला किया तो पता चला कि जो टाइमिंग है वो माइनस में आ रहा है, क्योंकि हमने डिफरेंस, टाइम डिफरेंस के जो मंथ में निकाला था डेटेड if से, उसको हम ट्वेंटी से माइनस कर रहे थे, जबकि उसको माइनस ट्वेंटी करना था। समझ गए? मैंने यहाँ पे गलती किया था ना, यहाँ पे ट्वेंटी माइनस डेटेड कर दिया तो क्या हो गया, बीस माइनस चौवालीस आ गया था, वो माइनस में आ गया, और इंटरेस्ट माइनस में कैलकुलेशन नहीं ना करता है, समझे?
जी सर। सर जो आपका ये थर्टी फोर थाउजेंड आया ये कितने टाइम
ये देखिए क्या हुआ बताते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ पे फर्क देखिए, ये आपका निकल गया, ये एंड चेक कर लिया और इसने निकाल दिया कंडीशन ट्रू। ट्रू होने के बाद इसने क्या किया, सबसे पहले प्रिंसिपल निकाला जो कि बनता है पच्चीस, ढाई लाख माइनस डेढ़ लाख एक लाख। फिर इसने मंथली रेट निकाला जो बनता है zero point zero one four one six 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 कई बार सिक्स। फिर डेटेड इफ अपना फॉर्मूला निकाला और बताया कि चौवालीस महीना, तो बीस महीना तो हम इसको दे रहे हैं Free, दे रहे हैं ना सर।
जी सर।
तो बीस महीने, चौवालीस माइनस बीस तो चौबीस महीना आ गया, मतलब कि दो साल। बात तो सही है ना, सत्तर परसेंट ईयरली है, एक लाख का निकालना है तो दो सालों में चौतीस, दो, दो साल का ही होगा ना, चौंतीस हजार ही होगा ना, सत्तर दूना चौंतीस। आगे रिजल्ट सही
हाँ सर ठीक है।
समझे? तो ये फाइल मैं ग्रुप में डाल देता हूँ, रिकॉर्डिंग आपने कर ही लिया, जिन्होंने नहीं किया उनको मैं भेज देता हूँ।